देखिए, रसिया ने अभी हाल ही में अपना पहला बैच डिलीवर कर दिया है बंदूकों का, जो उस बंदूक को हम लोग कहते हैं AK203 rifles. ये जो AK203 rifle है, ये ए के सैंतालीस यानी ए के फोर्टी सेवन राइफल का ही सीरीज में आता है, क्योंकि इसमें भी ए के है और ए के फोर्टी सेवन के आगे भी ए के लगा हुआ है। और मानिए ना मानिए पर ये जो ए के का सीरीज है, इसमें रसिया को बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, क्योंकि आखिरकार इसका डेवलपर भी खुद रसिया ही है। अब जो गन का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है India और रसिया के बीच में शामिल और जिसके लिए साइन हुआ है, उसमें रसिया ने बोला है कि वो भारत को छह लाख सत्तर हजार AK203 rifle देगा, पर अभी तक वो सत्तर हजार डिलीवर कर चुका है। पर जिस स्पीड से ये सत्तर हजार डिलीवर किया है, उस स्पीड का आपको जानकारी होना जरूरी है। ये कॉन्ट्रैक्ट को साइन किया गया था 6 दिसंबर 2021 को, यानी अभी जो 2021 खत्म हुआ उसका दिसंबर का 6 तारीख को साइन किया गया था। और देखिए अभी हो रहा है आपका 26 जनवरी 2022। मुश्किल से मुझे लगता है कि दो महीना का समय के अंदर ये सत्तर हजार बना के डिलीवर भी कर दिया। और ये जो टोटल कॉन्ट्रैक्ट है ना छह लाख सत्तर हजार राइफल का, इसका कॉन्ट्रैक्ट का वैल्यूएशन जब किया गया तो वो करीब करीब पचास बिलियन डॉलर आता है, जो कि बहुत ही बड़ा अमाउंट है। अब ये देखिए सत्तर हजार तो रसिया ने बना के भारत को डिलीवर कर दिया, वो तो ठीक है, पर बाकी के जितने भी बचे हुए राइफल्स हैं उन सबको छह लाख राइफल्स को भारत के अंदर ही बनाया जाएगा रसिया के साथ ज्वाइंट वेंचर करके। और इन सब राइफल्स को भारतीय सेना, पुलिस ऑफिसर, जितने भी सिविल सर्विस है जिनके पास गन होना चाहिए उनको दे दिया जाएगा। और ये प्राइमरीली उन गन्स को रिप्लेस करेगा जो कि हम लोग तीन दशक से यूज कर रहे हैं, तीस साल से यूज कर रहे हैं, नाइनटीन नाइनटी टू से यूज कर रहे हैं। उस राइफल का नाम है आइंसा राइफल। अच्छा राइफल है, पर अब बहुत ओल्ड डेटेड हो गया है और मॉडर्न टेक्नोलॉजी का तो ये बिल्कुल भी नहीं है, ये तीन दशक पुराना हो चुका है। और अभी जो ये AK203 rifle ये बिल्कुल मॉडर्न गन है और ये जिस देश के पास होगा कह सकते हैं कि ये आठ सौ मीटर तक किसी को भी मार सकता है। यानी आप अंदाजा लगाइए कि बंदूक यहाँ से कोई चलाया और वो एक किलोमीटर दूर जाके किसी टारगेट को हिट कर दिया, तो ये एक बहुत ही बड़ा बात हो जाता है। पर यहाँ पे दिक्कत इस बात का है कि जैसे कि भारत में आप समझते हैं कि डीआरडीओ है, पर अगर मान के चलते हैं कि भारत में डीआरडीओ नहीं होते तो शायद हम लोग आज मिसाइल का टेक्नोलॉजी बहुत हद तक रसिया के ऊपर डिपेंड करके चीज़ों को डेवलप करते हैं। जैसे अग्नि सीरीज भारत का है, पर वहीं ब्रह्मोस रसिया के साथ ज्वाइंट वेंचर में बनाया गया है, डीआरडीओ ही ज्वाइंट वेंचर किया था। लेकिन आज भी हम लोग गन के मामले में बहुत पीछे हैं और भारत को डीआरडीओ जैसे एक संस्था का स्थापना करना चाहिए जो कि गन्स, एक्सप्लोसिव मटेरियल्स, ग्रेनेड्स और indianarmy के लिए सूट और बहुत सारे ऐसा कंफर्टेबल चीज़ें जो कि indianarmy को ज़रूरत पड़े, उस सब चीज़ का मैन्युफैक्चरिंग करे। अब देखिए इसमें आगे क्या होगा वो तो अब सरकार देखेगी, क्योंकि इसको ज्वाइंट वेंचर के तौर पे इसलिए किया गया है ताकि भारतीय सेना और भारतीय लोग, भारतीय लेबर इस सब चीज़ को सीख सके और आगे चल के इसको डेवलप कर सके। इसमें आप मुझे अपना विचार बताइए कि भारतीय सरकार ऐसा क्या एक्शन ले सकती है कि खुद भारत के अंदर हम लोग खुद भी एक ऐसा राइफल को डेवलप कर सके। हो सके तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपने मुझे इतना समय दिया, इसके लिए थैंक यू वेरी मच।